महाराष्ट्र और गुजरात में ऑक्सीजन की खपत बढ़ने के साथ ही इंदौर में आपूर्ति पर इसका असर पड़ा है। दो दिन पूर्व कुछ अस्पतालों में तो ऑक्सीजन खत्म होने की नौबत आ गई थी। हालाँकि जिला प्रशासन ने नियंत्रण अपने हाथ में लेकर आपूर्ति सामान्य कर दी। हालाँकि लिक्विड ऑक्सीजन की आपूर्ति के बाद ही स्थिति में सुधार हो सकेगा। देखिए रिपोर्ट। कोरोना संक्रमण को लेकर इंदौर शहर में हालात विस्फोटक हो चले हैं। एक और जहाँ अस्पतालों में बेड उपलब्ध नहीं है, वहीं ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होने से भी हालात बिगड़ने लगे हैं। बुधवार रात करीब पाँच अस्पतालों ने जिला प्रशासन को जानकारी दी कि उनके अस्पतालों में सिर्फ कुछ घंटों की ऑक्सीजन शेष बची है। यदि जल्द ही आपूर्ति बहाल नहीं हुई तो मरीजों की जान को खतरा होगा। जानकारी लगते ही जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया। कलेक्टर मनीष सिंह ने तुरंत अपर कलेक्टर स्तर के तीन अधिकारियों को पीतमपुर और सांवेर स्थित ऑक्सीजन प्लांट पर तैनात किया ताकि आपूर्ति पर प्रशासन का नियंत्रण रह सके। अपर कलेक्टर अभय बेड़ेकर के अनुसार फिलहाल सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन की आपूर्ति सामान्य कर दी गई है। लिक्विड ऑक्सीजन की सप्लाई मिलने के बाद स्थिति में और सुधार होगा।
ऑक्सीजन की स्थिति जो है, ऑक्सीजन की स्थिति जो है वो तनावपूर्ण थी, परंतु परसों जिस तरह कलेक्टर साहब ने बैठक ली, उसके बाद उसको मॉनिटर कराया और मुझे और मेरे साथ के और दो कलीग्स हैं, संतोष है, उसके अलावा रोहन जी हैं, हम लोग ने जाकर अलग अलग स्थानों पर रात में मॉनिटर किया उसको कि ट्रक्स जो निकल रहे हैं वहाँ से सिलेंडर लेके वो ढंग से निकल सकें, वहाँ पे भब्बड़ ना मचे, जिसको जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से ले जाए कोई उसको, क्योंकि क्या होता है आदमी की टेंडेंसी हो जाती है कि मैं दस सिलेंडर भर के रख लूँ, जब जबकि ज़रूरत पाँच की है तो वो कल का इंतजाम भी करके रखता है। तो उस हिसाब से उसको मॉनिटर किया गया और कंट्रोल में सिचुएशन लाई गई है और अभी कंट्रोल में है सिचुएशन, लेकिन ये सारा सब कुछ डिपेंड करता है लिक्विड ऑक्सीजन पर। जब तक लिक्विड ऑक्सीजन की मात्रा उपलब्ध होती रहेगी तब तक वो अच्छा चलेगा। तो हम लोग उसको पूरी तरह मॉनिटर कर रहे हैं। कलेक्टर महोदय इस पर पूरी तरह से अपना आ, उनके नॉलेज में है और उनका पूरा कंट्रोल है।
अपर कलेक्टर के अनुसार इंदौर संभाग में रोजाना सरकारी व निजी अस्पतालों को मिलाकर 100 टन ऑक्सीजन की आवश्यकता है।
इंदौर संभाग में जो ऑक्सीजन की ज़रूरत है वो 100 टन के लगभग है डेली की, सभी अस्पताल प्राइवेट और गवर्नमेंट मिला के। तो अपन ये माने कि एक टैंकर आ गया तो एक टैंकर में, छोटे टैंकर में 16 टन और बड़े टैंकर में 30 टन ऑक्सीजन आती है। तो एक टैंकर आ गया है तो उससे कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ज़रूरत तो लो रोज़ ही 100 टन की है। तो हमें डेली 100 टन की आपूर्ति को सुनिश्चित करना वो हमारी प्राथमिकता है। टैंकर्स आते हैं, आ भी रहे हैं, परंतु वो अगर किसी दिन लेट होता है तो फिर उसमें दिक्कत आती है।
देखा जाए तो अभी भी गुजरात और महाराष्ट्र से आने वाली लिक्विड ऑक्सीजन पर काफ़ी कुछ निर्भरता है। यदि वहाँ की आपूर्ति सुनिश्चित होती है तो ऑक्सीजन को लेकर इंदौर में हालात सामान्य होंगे। Bureau report, MP news, Indore.